अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर कुवैत से आ रही है, वीज़ा वायलेशन को लेकर आ रही है। खबर क्या है? Visa violation on the decline in Kuwait. साथियों, कुवैत में वीज़ा वायलेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे। तो immigration statistics central statistics bureau की तरफ से रिवील किया गया है कि रेसिडेंसी लॉ वायलेटर जो है लगातार कुवैत में बढ़ता जा रहा है। लगभग एक लाख इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार उन्नीस प्रवासियों को एंड ऑफ द दो हज़ार तेईस यानी दो हज़ार तेईस में एंड तक पकड़ा गया। आप साथियों, इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा वहाँ पे प्रवासी लोगों को पकड़ा जा रहा है वीज़ा लॉ का उल्लंघन करने के लिए। वहीं पे residency permit issue first time reach eighty four thousand nine seventy five. वहीं पे साथियों, अच्छी खबर भी इसमें निकल कर यह आ रही है कि कुवे-, कुवैत में रेसिडेंसी परमिट को लगभग चौरासी हज़ार नौ सौ पचहत्तर लोगों का वहाँ पे इशू किया गया, जो कि हर साल से इस साल ज़्यादा था। वहीं पे कैंसिल जो किया गया, यानी जो रेसिडेंसी परमिट को कैंसिल किया गया है, उनमें से है सत्तावन हज़ार साठ है with in the same year, यानी इसी साल लगभग सत्तावन हज़ार साठ लोगों का वहाँ पे जो वर्क, वर्क परमिट का जो दोस्तों जो रेसिडेंसी परमिट था उसे कैंसिल भी किया गया। Data shown the number of exit visa holder is two point nine three million. So तो एक डाटा के हिसाब से जो वीज़ा होल्डर कुवैत में हो चुके हैं वो है 2.93 मिलियन, यानी मान के चलिए कि लगभग, लगभग, लगभग साथियों मान के चलिए 29 लाख से भी ज़्यादा वहाँ पे प्रवासी लोग दोस्तों वहाँ पे हो चुके हैं। वहीं पे डिस्ट्रीब्यूटेड एज अ फॉलो जो है वो forty seven thousand five thirty three article number forty के, यानी आर्टिकल नंबर जो 14 के जो resi-, टेम्पोररी रेसिडेंस है वो 47,530 है। आर्टिकल नंबर 17 के जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय वर्कर वहाँ पे काम करते हैं वो 96,500 है। और आर्टिकल नंबर 18 के यानी प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय जो काम करते हैं 1.5 मिलियन है, यानी मान के चलिए कि लगभग 15 लाख वहाँ पे काम कर रहे हैं। वहीं पे आर्टिकल नंबर 19 के जिनमें से इन्वेस्टर या फिर उसे आप कह सकते हैं फॉरेन पार्टनर, वो सो लो लगभग वहाँ पे 972 हैं, इसे आप बिजनेसमैन भी कह सकते हैं। आर्टिकल नंबर 20 के जिसका डोमेस्टिक वर्कर कहा जाता है, वहाँ पे कुवैत में लगभग 7,86,000 वर्कर वहाँ पे काम कर रहे हैं। वहीं पे आर्टिकल नंबर 22 जिसे फैमिली वीज़ा कहा जाता है वो वहाँ पे लगभग 5,41,770 हैं। वहीं पे आर्टिकल नंबर 23 के जो स्टूडेंट वीज़ा वाले होते हैं वो 735 हैं। वहीं पे सेल्फ स्पॉन्सर वाले जो जिसे आर्टिकल नंबर 24 कहा जाता है वो 1980 वहाँ पे है। हम्म, इसका मतलब ये होता है कि number of residency law violator जो, जो है वो डिक्रीज़ हुआ है 2022 से 2023 तक। 2022 में साथियों लगभग 1,33,440 लोगों को पकड़ा गया था। वहीं पे 2023 में इस बार एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ नब्बे, एक सौ नब्बे लोगों को पकड़ा गया, यानी 2022 के मुकाबले इस साल दोस्तों पहले से जो है वो अच्छा रहा, स्थिति अच्छी रही है, उतना ज़्यादा नहीं पकड़ा गया है। वहीं पे रेसिडेंसी लॉ जो वायलेटर है डोमेस्टिक वर्कर का आर्टिकल नंबर 22 का वो है 60,700 है एंड ऑफ दी 2023।
और फॉलो बाई अट्ठाईस हज़ार अस्सी है आर्टिकल नंबर अठारह वीज़ा होल्डर का और पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर है आर्टिकल नंबर फोर्टीन वीज़ा होल्डर का, छः हज़ार एक सौ छियालीस है आर्टिकल नंबर बाईस वीज़ा होल्डर का और सात सौ एक है आर्टिकल नंबर सत्रह वीज़ा होल्डर का और एक सौ छियानवे है आर्टिकल नंबर चौबीस वीज़ा होल्डर का और उन्नीस वीज़ा होल्डर है आर्टिकल नंबर ट्वेंटी थ्री का और सिक्स आर्टिकल है ट्वेंटी थ्री वीज़ा होल्डर का। तो दोस्तों पूरी डिटेल मैंने आपको बता दिया कि कितने लोग पकड़े गए, कितने लोग आए, कितने लोग कुवैत में काम करते हैं, कौन से वीज़ा पर कितने हैं, कौन से आर्टिकल पर कितने वर्कर हैं, सारी डिटेल मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों एक छोटी सी खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथ ही नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद एंड टेक केयर।